नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel crazy study point पर। तो देखा जाए हम Computer की आधारभूत संरचना यानी कि बेसिक Computer आर्किटेक्चर, जिसके अंतर्गत हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर, सीपीयू से रिलेटेड जो भी एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सभी क्वेश्चंस को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट करने से पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके जो बगल में बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कर लें ताकि जब भी कोई नया अपडेट हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन है कि निम्न में से कौन सा समूह हार्डवेयर का है। तो हमें ये बताना है कि इनमें से जो कौन सा समूह है उसमें सभी हार्डवेयर हैं। तो देखिए पहला है C P U, M S Word. तो यहाँ पर देखिए जो एम एस वर्ड है वो एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है, तो यहाँ पर ये हार्डवेयर नहीं है। इसके अलावा जो सी पी यू, सी डी और कीबोर्ड, ये जो सभी हैं वो क्या है, हार्डवेयर हैं। तो पहला यहाँ पर गलत हो जाएगा क्योंकि इसमें जो एम एस वर्ड है वो हार्डवेयर नहीं है। दूसरा देखिए स्कैनर, मॉनिटर, माउस और प्रोसेसर, इसमें सभी जो हैं वो क्या है, हार्डवेयर हैं। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट है। तीसरा ऑप्शन देखिए एम एस एक्सेल। तो देखिए जो एम एस एक्सेल है यहाँ पर ये क्या है, एक सॉफ्टवेयर है। इसके अलावा देखिए स्कैनर, कीबोर्ड, प्रिंटर, इसमें ये तीनों क्या है, हार्डवेयर है, लेकिन जो एम एस एक्सेल है यहाँ पर वो क्या है, एक सॉफ्टवेयर है। तो ये भी यहाँ पर क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। अगला देखिए फोटोशॉप। तो देखिए जो फोटोशॉप है ये भी क्या है, एक सॉफ्टवेयर है। इसके अलावा प्रिंटर, माउस और सीडी ये क्या है, हार्डवेयर है, लेकिन जो फोटोशॉप है वो क्या है, एक सॉफ्टवेयर है। तो ये भी यहाँ पर क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो हमें ये बताना था कि कौन से समूह में सभी हार्डवेयर हैं, तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किस प्रकार के प्रिंटर में प्रिंटिंग रिबन काम में आती है। तो हमें बताना है कि किस प्रिंटर में प्रिंटिंग रिबन जो है उसका यूज होता है। तो देखिए जो डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर है इसके अंतर्गत प्रिंटिंग रिबन का जो है यूज किया जाता है। तो देखिए डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर में क्या होता है कि इसमें एक प्रिंटिंग हेड होता है जो स्याही लगे रिबन पर प्रहार करता है और करेक्टर क्या होते हैं, उभर आते हैं। यह एक बार में एक ही करेक्टर को प्रिंट कर सकता है। इसमें प्रिंट की जो गुणवत्ता होती है वो क्या होती है, अच्छी नहीं होती है। तो जो प्रिंटिंग हेड होता है वो प्रिंटिंग रिबन जिस पर स्याही लगी होती है उस पर क्या करता है, प्रहार करता है, जिससे जो करेक्टर हैं वो क्या होते हैं, छपते हैं। तो थर्ड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा कि जो प्रिंटिंग रिबन है इसका यूज किस में होता है, डॉट मैट्रिक्स प्रिंटर के अंतर्गत। अगला क्वेश्चन देखिए, किसी छपे हुए चित्र या टेक्स्ट को डिजिटल रूप में तथा डिजिटल चित्र या टेक्स्ट को छपे हुए रूप में लाने के लिए प्रयुक्त उपकरण क्रमशः हैं। तो देखिए यदि हमारे पास किसी पेज पर छपा हुआ इमेज या टेक्स्ट है, यदि हम उसको डिजिटल रूप में लाना चाहते हैं तो उसको हम स्कैनर के द्वारा क्या करते हैं, सबसे पहले स्कैन करेंगे तो हमें स्कैनर की आवश्यकता होगी। और यदि हमारे पास कोई डिजिटल चित्र या टेक्स्ट है तो हम उसको यदि छपे हुए रूप में लाना चाहते हैं तो प्रिंटर के द्वारा हम उसको क्या करेंगे, प्रिंट करेंगे। तो हमें यदि छपे हुए चित्र या टेक्स्ट को डिजिटल रूप में लाना है तो स्कैनर की ज़रूरत पड़ेगी, और डिजिटल चित्र या टेक्स्ट को छपे हुए रूप में लाना है तो हमें क्या पड़ेगी, प्रिंटर की आवश्यकता पड़ेगी। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मोडेम है। तो यहाँ पर देखिए जो मोडेम है वो एक हार्डवेयर होता है, तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा देखिए मोडेम की फुल फॉर्म भी एग्जाम में पूछी जाती है। देखिए मोडेम, इसमें इसकी फुल फॉर्म होती है मॉड्यूलेटर और डीमॉड्यूलेटर, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, मॉड्यूलेटर और डीमॉड्यूलेटर, ये होती है मोडेम की फुल फॉर्म। इसके अलावा देखिए मोडेम होता क्या है, तो यह एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है जो डिजिटल संकेतों को एनालॉग संकेतों में बदलता है और संचार माध्यम पर भेजता है तथा प्राप्त किए गए जो डिजिटल संकेत होते हैं उनको एनालॉग संकेतों में बदलता है। ये मोडेम का कार्य होता है और इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, मॉड्यूलेटर, डीमॉड्यूलेटर, ये भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, मोडेम का पूरा नाम है, तो अभी हमने डिस्कस किया कि मोडेम की फुल फॉर्म क्या होती है, मॉड्यूलेटर और डीमॉड्यूलेटर। तो थर्ड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा कि मोडेम की जो फुल फॉर्म है वो होती है मॉड्यूलेटर, डीमॉड्यूलेटर। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो हमें ये बताना है कि इनमें से कौन सा जो कथन है वो सत्य है। तो मोडेम एक सॉफ्टवेयर होता है, तो ये गलत है। अभी हमने देखा था कि मोडेम क्या होता है, एक हार्डवेयर होता है। मोडेम वोल्टेज का स्थायीकरण करता है, तो ये गलत है। मोडेम परिचालन तंत्र होता है, यानी कि मोडेम जो है वो एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है, तो ये भी यहाँ पर क्या है, गलत है। मोडेम एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में तथा डिजिटल सिग्नल को एनालॉग सिग्नल में बदलता है, तो ये बिल्कुल क्या है, सही है। मोडेम का कार्य ही यह होता है। तो फोर्थ ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, Computer का माइक्रो प्रोसेसर उदाहरण है। तो देखिए जो माइक्रो प्रोसेसर है वो हार्डवेयर का एग्जाम्पल है। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कि जो माइक्रो प्रोसेसर है वो क्या होता है, एक हार्डवेयर होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, यूपीएस का मतलब है। तो देखिए जो यूपीएस है वो अबाधित विद्युत आपूर्ति के लिए इसका यूज होता है और इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, यूपीएस, इसकी फुल फॉर्म होती है अनइरप्टेड पावर सप्लाई। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा समूह सॉफ्टवेयर का है? तो हमें बताना है कि इनमें से किस समूह में सभी सॉफ्टवेयर हैं। तो पहले ऑप्शन में देखिए एम एस वर्ड एक सॉफ्टवेयर है, फोटोशॉप ये भी सॉफ्टवेयर है और एम एस एक्सेल ये भी सॉफ्टवेयर है। तो पहला ऑप्शन क्या है यहाँ पर, सही है। दूसरे में देखिए स्कैनर, जो स्कैनर है वो एक हार्डवेयर होता है ना कि सॉफ्टवेयर। इसके अलावा देखिए व्हाट्सअप और पावर पॉइंट ये तो सॉफ्टवेयर हैं, लेकिन जो स्कैनर है वो क्या है, एक हार्डवेयर है, तो यहाँ पर गलत हो जाएगा। अगला देखिए मॉनिटर, ये भी एक हार्डवेयर होता है, प्रिंटर ये भी एक हार्डवेयर होता है, जबकि जो एम एस वर्ड है वो तो एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, तो ये भी गलत हो जाएगा। इसमें भी जो सभी समूह हैं वो सॉफ्टवेयर नहीं है। अगले में देखिए एम एस एक्सेल ये एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, ऐसे ही फोटोशॉप ये भी एक सॉफ्टवेयर है, लेकिन जो माउस है वो क्या है, एक हार्डवेयर है, तो ये भी यहाँ पर क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। तो किस समूह में सभी सॉफ्टवेयर हैं, तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है? तो हमें बताना है कि इनमें से कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है। तो देखिए web browser, spreadsheet software, word processing software, ये सभी जो हैं वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हैं, लेकिन जो एम एस विंडोज़ है वो क्या है, एक ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। तो यहाँ पर जो एम एस विंडो है वो एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं है, ये एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है या ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है? तो हमें ये बताना है कि इनमें से कौन सा जो है वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। तो देखिए विंडोज़, यूनिक्स और लाइनक्स, ये तीनों ही जो हैं वो ऑपरेटिंग सिस्टम है या सिस्टम सॉफ्टवेयर के एग्जांपल्स हैं, लेकिन यहाँ पर जो वेब ब्राउज़र है वो क्या है, एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। जबकि विंडोज़, यूनिक्स और लाइनक्स ये क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम के एग्जाम्पल हैं या सिस्टम सॉफ्टवेयर के एग्जाम्पल्स हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, डीटीपी का पूरा नाम क्या है? तो देखिए डीटीपी इसकी फुल फॉर्म होती है डेस्कटॉप पब्लिशिंग। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कि डीटीपी की फुल फॉर्म होती है डेस्कटॉप पब्लिशिंग। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा सॉफ्टवेयर नहीं है? तो कौन सा सॉफ्टवेयर नहीं है ये हमें बताना है। तो यहाँ पर देखिए माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ये एक सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है, इंटरनेट एक्सप्लोरर तो ये भी एक सॉफ्टवेयर है, विंडोज़ मीडिया प्लेयर तो ये भी एक सॉफ्टवेयर है, लेकिन बार कोड स्कैनर जो बी सी आर होता है ये एक इनपुट डिवाइस होती है, यानी कि एक हार्डवेयर है। तो थर्ड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कि जो बारकोड स्कैनर है वो एक सॉफ्टवेयर नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है? तो हमें बताना है कि इनमें से कौन सा सिस्टम सॉफ्टवेयर है। तो देखिए टेक्स्ट संपादक यानी कि वर्ड एडिटर, टैली और स्प्रेडशीट, ये सभी जो हैं वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर एग्जाम्पल हैं। लेकिन जो डिवाइस ड्राइवर है ये एक सिस्टम सॉफ्टवेयर है। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। डिवाइस ड्राइवर जो है वो क्या है, एक सिस्टम सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है। तो देखिए सिस्टम सॉफ्टवेयर होते कौन से हैं? तो Computer में सिस्टम सॉफ्टवेयर उन सॉफ्टवेयर को कहा जाता है जिनका काम Computer पर काम करने वाले अन्य सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशंस के लिए सेवाएं प्रदान करना होता है या उनको कंट्रोल करना होता है। ये सॉफ्टवेयर जो है वो बैकग्राउंड में कार्य करते रहते हैं। जैसे एग्जांपल के तौर पर ऑपरेटिंग सिस्टम, जिसके अंतर्गत एम एस विंडोज़, विंडो 98 वगैरह जो भी हैं वो ऑपरेटिंग सिस्टम है, वो भी सिस्टम सॉफ्टवेयर के ही एग्जांपल हैं। ऐसे ही जो डिस्क ड्राइवर्स हैं वो भी सिस्टम सॉफ्टवेयर के ही एग्जांपल्स हैं। और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कौन से होते हैं? वे सॉफ्टवेयर जिनके माध्यम से उपयोगकर्ता Computer पर विभिन्न कार्यों को संपन्न करता है, वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। जैसे कोई डॉक्यूमेंट बनाना हो, फोटो एडिट करना हो, गेम खेलना हो, इंटरनेट से हमें जुड़ना हो, तो वो इस प्रकार के जो सभी सॉफ्टवेयर हैं वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के अंतर्गत आते हैं। और वे सॉफ्टवेयर जो सभी हार्डवेयर को मैनेज करते हैं वो क्या होते हैं, सिस्टम सॉफ्टवेयर होते हैं। जैसे ऑपरेटिंग सिस्टम है, डिवाइस ड्राइवर हैं, तो ये सभी जो है वो सिस्टम सॉफ्टवेयर के एग्जाम्पल्स हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नांकित में से कौन सा सॉफ्टवेयर का एक उदाहरण नहीं है? तो हमें बताना है कि इनमें से कौन सा सॉफ्टवेयर का उदाहरण नहीं है। तो देखिए एम एस वर्ड ये एक सॉफ्टवेयर होता है, एम एस एक्सेल तो ये भी एक सॉफ्टवेयर है, और एम एस पावर पॉइंट तो ये भी एक सॉफ्टवेयर है। जबकि जो टच पैड है वो एक सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल नहीं है। टच पैड क्या है, एक हार्डवेयर है। तो फोर्थ ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। हमें यही बताना है कि इनमें से कौन सा सॉफ्टवेयर नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए, सॉफ्टवेयर प्रोग्राम जिसे कानूनी तौर पर संकलित किया जा सकता है और आम तौर पर निःशुल्क उपयोग किया जाता है उसे क्या कहा जाता है? तो देखिए इस प्रकार के सॉफ्टवेयर प्रोग्राम को पब्लिक डोमेन सॉफ्टवेयर की कैटेगरी में रखा जाता है। तो फोर्थ ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कि पब्लिक डोमेन सॉफ्टवेयर वो वे होते हैं जिनको कानूनी तौर पर संकलित किया जा सकता है और आम तौर पर निःशुल्क उपयोग किया जाता है। ऐसे सॉफ्टवेयर जो हैं वो पब्लिक डोमेन की कैटेगरी में आते हैं। या दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि कॉपीराइट, ट्रेडमार्क या पेटेंट जैसा कोई इनका स्वामित्व नहीं होता है। ठीक है, ऐसे देखिए शेयरवेयर में कौन से आते हैं? तो शेयरवेयर की कैटेगरी के अंतर्गत वे सभी सॉफ्टवेयर आते हैं, ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जो कुछ समय के लिए फ्री ट्रायल पर उपलब्ध होते हैं, लेकिन यदि उसके पश्चात भी हम उनका यूज़ करना जारी रखते हैं तो उसके पश्चात हमें क्या करना पड़ता है, इसका भुगतान करना पड़ता है। ऐसे ही देखिए जो ये तो माइंडवेयर है। यदि मालवेयर सॉफ्टवेयर आपने देखा होगा, मालवेयर, तो मालवेयर सॉफ्टवेयर की कैटेगरी में कौन से आते हैं? ये ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जो किसी सिस्टम की जानकारी या आंकड़े को चोरी करने के लिए बनाए जाते हैं। ठीक है, तो ये भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, सीपीयू का पूरा नाम है। तो यहाँ पर देखिए सीपीयू की फुल फॉर्म होती है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कि सीपीयू का पूरा नाम है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। अगला क्वेश्चन देखिए, Computer का मस्तिष्क कहलाता है। तो देखिए जो सीपीयू है, अभी हमने देखा सीपीयू जिसकी फुल फॉर्म होती है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, तो इसको हम Computer का मस्तिष्क कहते हैं। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कि जो सीपीयू है वो Computer का मस्तिष्क कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, सीपीयू की गति किसमें मापी जाती है? तो देखिए सीपीयू की जो गति है उसको हर्ट्ज में नापा जाता है, ये आपको ध्यान रखना है। तो सीपीयू की गति का आधार होता क्या है? देखिए सीपीयू का कार्य निष्पादन क्षमता का जो मापन है वो प्राय हम मेगा हर्ट्ज या गीगा हर्ट्ज में इसका मापन किया जाता है। ठीक है, और Computer की गति को एक सेकंड में प्रोसेस किए गए निर्देशों की संख्या के आधार पर मापा जाता है कि एक सेकंड में प्रोसेस किए गए जो निर्देशों की संख्या होती है उसको हम Computer की स्पीड बोलते हैं। और प्राय किस में मापा जाता है इसको? मेगा हर्ट्ज या गीगा हर्ट्ज में। तो सीपीयू की जो गति है वो किस में मापी जाती है? हर्ट्ज में मापी जाती है। तो फोर्थ ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर क्या होगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, किसी Computer सिस्टम में सभी ऑपरेशंस कहाँ प्रोसेस किए जाते हैं? तो देखिए Computer सिस्टम में जो सभी ऑपरेशंस हैं उनको कहाँ प्रोसेस किया जाता है? सीपीयू में किया जाता है। तो देखिए पहले हम सबसे पहले क्या करते हैं, इनपुट डिवाइस के माध्यम से इनपुट कर देते हैं। इनपुट देने के पश्चात उसमें क्या होती है? प्रोसेसिंग होती है। और प्रोसेसिंग कहाँ होती है? ये सीपीयू में होती है। और उसके पश्चात प्रोसेसिंग के पश्चात हमें क्या मिलता है? आउटपुट मिलता है। तो ये जो प्रोसेसिंग होती है ये कहाँ होती है? सीपीयू के अंतर्गत होती है। तो थर्ड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। Computer के प्रोसेसर की गति को निम्नलिखित में से किसमें मापा जाता है? तो देखिए Computer के प्रोसेसर की जो स्पीड होती है उसको एम आई पी एस, यहाँ पर ये एम नहीं है एस है, तो एम आई पी एस में मापा जाता है, जिसकी फुल फॉर्म होती है मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकेंड।
तो Computer के प्रोसेसर की जो गति है उसको एम आई पी एस यानी कि मिलियन इंस्ट्रक्शन पर सेकंड में मापा जाता है। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ए एल यू है। तो देखिए ए एल यू ये इसकी फुल फॉर्म जो होती है वो होती है अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट। जो भी गणितीय और अरिथमेटिकल जो संक्रियाएं होती हैं, लॉजिकल जो संक्रियाएं होती हैं, वो सभी किसके द्वारा की जाती हैं? ए एल यू के द्वारा निष्पादित की जाती हैं। और इसकी फुल फॉर्म क्या है? अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अंकगणितीय व तार्किक दोनों कार्य किसके द्वारा किए जाते हैं? तो अभी हमने देखा कि अंकगणितीय व तार्किक दोनों जो कार्य हैं वो ए एल यू के द्वारा किए जाते हैं, जिसकी फुल फॉर्म होती है अरिथमेटिक लॉजिक यूनिट। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, जी यू आई का क्या अर्थ होता है? तो देखिए जी यू आई इसकी फुल फॉर्म होती है graphical user interface, graphical user interface. तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, सीपीयू का कौन सा भाग प्रोग्राम के अनुदेशों के निष्पादन का चयन, निर्वाचन और मॉनिटर करता है? तो देखिए जो कंट्रोल यूनिट होती है वो सभी प्रोग्राम्स के इंस्ट्रक्शन को क्या करती है, उनका सिलेक्शन और उनके ऊपर जो भी मतलब कंट्रोल होता है वो किसका होता है, कंट्रोल यूनिट का होता है। तो थर्ड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो कंट्रोल यूनिट जो होती है वो Computer के सभी कार्यों पर अपना नियंत्रण रखता है। यह सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर के बीच का जो समन्वय स्थापित है उसको कौन कंट्रोल करता है, तो कंट्रोल यूनिट के द्वारा ही इनको कंट्रोल किया जाता है। कंट्रोल यूनिट का मुख्य कार्य इनपुट आउटपुट डिवाइस तथा सभी प्रकार के जो हार्डवेयर हैं उनको कंट्रोल करना, उनके इंस्ट्रक्शन को पढ़ना और उन्हें प्रोसेसिंग करने के लिए निर्देश देना जो है, ये सभी कार्य कंट्रोल यूनिट के द्वारा किए जाते हैं। तो थर्ड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, Computer में उपयोग आने वाली आईसी चिप किसकी बनी होती है? तो देखिए जो आईसी चिप होती है जिसकी फुल फॉर्म होती है इंटीग्रेटेड इंटीग्रेटेड सर्किट, तो ये किसकी बनी होती है? सिलिकॉन की बनी होती है। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कि जो आईसी चिप है वो सिलिकॉन की बनी होती है। अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सा सॉफ्टवेयर एक Computer और उसकी सुरक्षा को नुकसान पहुंचाने अथवा आपराधिक गतिविधियों में संलग्न करने के लिए प्रयोग किया जाता है? तो जो मालवेयर है इसका यूज जो है वो आपराधिक गतिविधियों को करने के लिए इसका यूज किया जाता है। अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया था कि मालवेयर एक ऐसा सॉफ्टवेयर होता है जो किसी सिस्टम की जानकारी या उसका जो डाटा होता है उसको चोरी करने के लिए इसको बनाया जाता है। तो थर्ड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा अभी बताया था मैंने एडवेयर क्या होता है। तो एडवेयर क्या होते हैं, ये विज्ञापनों द्वारा समर्थित एक मुफ्त सॉफ्टवेयर है। आपने देखा होगा कि जब भी हम इंटरनेट पर कुछ सर्च करते हैं तो ऑटोमेटिक कुछ ऐड चलते रहते हैं, तो वो एडवेयर के द्वारा ही नियंत्रित होते हैं। ऐसे ही शेयरवेयर में कौन से सॉफ्टवेयर आते हैं, तो ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जो कुछ समय के लिए हमें फ्री ट्रायल पर उपलब्ध होते हैं, लेकिन उनका यूज जारी रखने के लिए हमें बाद में उसका कुछ भुगतान करना पड़ता है। तो इस प्रकार के जो सॉफ्टवेयर होते हैं वो शेयरवेयर की कैटेगरी में आते हैं। और फ्रीवेयर में वे सॉफ्टवेयर होते हैं जिनका कोई कॉपीराइट पेटेंट नहीं होता है, बिल्कुल फ्री अवेलेबल होते हैं, वो फ्रीवेयर की कैटेगरी में आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, ए I D C स्वचालित रूप से वस्तुओं की पहचान, उनके बारे में डाटा इकट्ठा करने और मानव की भागीदारी के बिना Computer सिस्टम में डाटा सीधे डालने के तरीकों को संदर्भित करता है। तो हमें बताना है कि इस ए I D C की फुल फॉर्म क्या है। तो ए I D C इसकी फुल फॉर्म होती है automatic identification and data capture. तो ए I D C इसकी फुल फॉर्म होती है ऑटोमेटिक आइडेंटिफिकेशन एवं डाटा कैप्चर। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, सोल एस ओ यू एल से तात्पर्य है। तो देखिए एस ओ यू एल इसकी फुल फॉर्म होती है सॉफ्टवेयर फॉर यूनिवर्सिटी लाइब्रेरीज। तो एस ओ यू एल इसकी फुल फॉर्म होती है सॉफ्टवेयर फॉर यूनिवर्सिटी लाइब्रेरीज। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा देखिए जो यूनिवर्सिटी लाइब्रेरीज हैं इनके लिए सॉफ्टवेयर एक अत्याधुनिक एकीकृत पुस्तकालय प्रबंधन सॉफ्टवेयर है जो कॉलेज और विश्वविद्यालयों के पुस्तकालयों की आवश्यकताओं के आधार पर इनको डिजाइन और विकसित किया गया है। किसको? एस ओ यू एल, जिसकी फुल फॉर्म क्या है? Software for university libraries. अगला क्वेश्चन देखिए, Computer हार्डवेयर निम्न में से किसके बिना कार्य नहीं कर सकता है? तो देखिए जो Computer हार्डवेयर हैं ये सॉफ्टवेयर के बिना एक निर्जीव वस्तु की तरह मान सकते हैं हम कि जो हार्डवेयर है वो बिना सॉफ्टवेयर के हमारे कोई काम के नहीं है। तो किसके बिना कार्य नहीं कर सकते हैं? तो सॉफ्टवेयर के बिना जो है वो Computer हार्डवेयर कार्य नहीं कर सकते। तो थर्ड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस किस प्रकार के सॉफ्टवेयर का उदाहरण है? तो देखिए जो एम एस ऑफिस है जिसके अंतर्गत M S Word, M S PowerPoint, M S Excel ये सभी आते हैं, तो ये एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है, अनुप्रयोग सॉफ्टवेयर। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एस एम पी एस का पूर्ण रूप बताइए। तो देखिए एस एम पी एस इसकी फुल फॉर्म होती है स्विच्ड मोड पावर सप्लाई। तो एस एम पी एस इसकी फुल फॉर्म होती है स्विच्ड मोड पावर सप्लाई। तो सेकंड ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो Computer के डिजिटल सिग्नलों को एनालॉग स्वरूप में रूपांतरित करता है ताकि फ़ोन लाइन के द्वारा उनका संचारण किया जा सके, इसे क्या कहते हैं? तो अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ लिया है इसके बारे में, तो ये मोडेम कहलाता है। फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। और इसकी फुल फॉर्म क्या होती है? मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन Computer हार्डवेयर के रूप में वर्गीकृत नहीं है? तो यहाँ पर देखिए माउस ये भी एक हार्डवेयर है, हार्ड डिस्क ये भी हार्डवेयर है और मॉनिटर ये भी एक हार्डवेयर है। लेकिन डी बी एम एस जिसकी फुल फॉर्म होती है डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, ये एक सॉफ्टवेयर है, हार्डवेयर नहीं है। तो फोर्थ ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ऑपरेटिंग सिस्टम इनमें से क्या होता है? तो देखिए जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो सिस्टम सॉफ्टवेयर की कैटेगरी के अंतर्गत आता है। तो फर्स्ट ऑप्शन जो है इसका यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा कि जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो सिस्टम सॉफ्टवेयर की कैटेगरी के अंतर्गत आता है। तो ठीक है दोस्तों, यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और यदि आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और उसके जो बगल में बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस कर लें ताकि जब भी कोई नया अपडेट हो तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Okay, thank you.